देख ले
नहीं।
कुछ लोग की किस्मत ही भगवान खराब लिखेले, ओमे से हम एगो बानी। कि हम दोबारा इनकी जिंदगी में आ गए नहीं।
पर उ तो माई बने वाला बाड़ी, हमके ही यहाँ से जाए के पड़ी।
भोजपुरी की एक बेहतरीन मूवी जिसका नाम दोस्तों है सौतन। दोस्तों इस फिल्म को आपने देख भी लिया होगा, बहुत से ऐसे दर्शक हैं इस फिल्म को देख लिए हैं, बट दोस्तों यूट्यूब पे ये फिल्म आपको देखने को नहीं मिल रहा है। छोटा छोटा क्लिप्स इस फिल्म के देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों आप परेशान नहीं होइए, हम इस वीडियो में आपको एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाले हैं कि आप इस फिल्म सौतन को कैसे देख सकते हैं। दरअसल विक्रांत सिंह राजपूत और संचिता बनर्जी की ये फिल्म काफ़ी कमाल की फिल्म होने वाली है। दोस्तों इससे पहले आपने भोजपुरी में तमाम फिल्में देखे होंगे, लेकिन दोस्तों जो सौतन फिल्म है इसमें दो अभिनेत्रियों के द्वारा बहुत ही अच्छे एक्टिंग स्किल के साथ काम किया गया है। दोस्तों रितु सिंह और संचिता बनर्जी की जोड़ी आप इस फिल्म में पहली बार एक साथ देखने वाले हैं। दोस्तों सौतन फिल्म जो कि जिसके अभिनेता विक्रांत सिंह राजपूत हैं। दरअसल विक्रांत सिंह राजपूत बहुत सालों से भोजपुरी में काम नहीं कर रहे थे, बट दोस्तों अब जो है विक्रांत सिंह राजपूत भोजपुरी में एक के बाद एक फिल्में लेकर के आ रहे हैं और लगभग लगभग सारी फिल्में हिट हो रही हैं और अच्छी साबित हो रही हैं। दोस्तों सौतन फिल्म भी हिट हो चुका है और इसका अनुमान जो है फिल्म को भोजपुरी सिनेमा टीवी चैनल पे रिलीज किया गया था उससे लगाया गया। दोस्तों ये फिल्म रिलीज हो चुकी है और इस फिल्म को यूट्यूब पे भी छोटा छोटा करके रिलीज किया जा रहा है। बट दोस्तों इस फिल्म को आप देख सकते हैं, आप हमारी इस वीडियो में बने रहिए। और दोस्तों हम इस वीडियो में बहुत सारे फिल्मों का रिव्यू देने वाले हैं और साथ ही साथ ये भी बता दें इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, उस टेलीग्राम के लिंक को ज्वाइन कर लीजिए, हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और हमसे जुड़ जाइए। हम आपको आगे बातें बता देंगे कि आप भोजपुरी की फिल्में कैसे देख सकते हैं और वहाँ भी आपको प्रोवाइड कराई जाती है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
संघर्ष फिल्म आया और संघर्ष फिल्म हिट हुआ, लेकिन फिर से संघर्ष टू आने वाला है। लेकिन दोस्तों वहीं लाडला आया, लाडला हिट हुआ, लाडला टू आने वाला है। वैसे ही दोस्तों विवाह पार्ट वन हिट हुआ, उसके बाद विवाह टू भी आया एंड विवाह थ्री भी आ चुका है, आने वाला है, शूटिंग कंप्लीट हो चुका है। वैसे ही दोस्तों एक दिन की सास, इस फिल्म का रिस्पॉन्स भी काफ़ी बेहतरीन रहा। सभी दर्शक इस फिल्म को देखे और काफ़ी तारीफ़ किए और बहुत से ऐसे दर्शक हैं और दर्शक जो फैमिली मेम्बर हैं उन लोगों ने इस फिल्म को अभी नहीं देखा है। तो इस फिल्म को आप देख सकते हैं, बखूबी देख सकते हैं और भी अपने फ़ोन में देख सकते हैं। तो मैं आगे बताऊंगा कि आप इस फिल्म को कैसे देख सकते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे जो दर्शक हैं वो चाहते हैं संघर्ष टू जैसे आने वाला है, लाडला टू आने वाला है, खेसारी लाल यादव की ये फिल्में हैं। वैसे ही प्रदीप पांडे चिंटू की विवाह सीरीज फिल्में हैं, विवाह वन, विवाह टू एंड अब विवाह थ्री भी रिलीज होने वाला है। तो इस तरह से एक दिन की सास जो है इसका भी पार्ट टू आए। दरअसल इस फिल्म में अंत में ये दिखाया जा रहा है एक दिन की सास में कि काजल राघवानी का जो शरीर जल जाता है, आधा हिस्सा पूरा जल जाता है और वो अपने आप को ही दोषी ठहराती हैं और अपने भाग्य को कोसती हैं। कोसती नहीं बल्कि वो सोचती हैं कि हमारी किस्मत में बस यही लिखा हुआ है जो हो रहा है। तो आगे की अवधारणाएं क्या होंगी? वैसे तो वहाँ पे फिल्म एंड कर दिया जाता है कि हाँ आदित्य सॉरी इस फिल्म में है जय यादव, तो जय यादव जो है वो निभ उनको एक्सेप्ट तो ज़रूर करेंगे, कर लेंगे, लेकिन आगे की स्थितियाँ किस तरह से गुजरेंगी, क्या बर्ताव रहेगा उनके सास का उनके प्रति, काजल राघवानी के सास का काजल राघवानी के प्रति क्या बर्ताव रहने वाला है, इन सारी बातों को जानने के लिए दर्शक उत्सुक हैं। उन्होंने फिल्में देखी हैं, कहानी उनको काफ़ी अच्छा लगा और लेडी जो है इस फिल्म की मुख्य अभिनेत्री काजल राघवानी, उनका एक्टिंग स्किल भी अच्छा लगा। साथ ही साथ वो काफ़ी लाचार होती हैं, काफ़ी बेबस होती हैं और फिर भी बेबस लाचार होने के बावजूद भी अपने हक के लिए लड़ती हैं और सभी का दिल रखती हैं और खुश रखने का प्रयास करती हैं, जो कि एक बहू के अंदर इस तरह के गुण होने चाहिए जो कि उनमें कुट कुट कर भरा हुआ होता है एक दिन की सास में। तो इसका पार्ट टू जो है सीरीज दर्शक देखना चाहते हैं और काफ़ी बखूबी से इंतज़ार कर रहे हैं कि एक दिन की सास टू आएगा या नहीं। दोस्तों हम आपको बता दें, एक दिन की सास काफ़ी सफलता होने के बाद एक दिन की सास टू का भी अनाउंसमेंट बहुत जल्द किया जाने वाला है। एक दिन की सास टू फिल्म भी बहुत जल्द आएगी। वैसे ही दोस्तों जैसे सासू जी तूने कदर नहीं जा न जानी जो पार्ट वन फिल्म है उसका पार्ट टू का बातें चल रहा है और उस फिल्म ने भी काफ़ी सुर्खियां बटोरी थी, जिसमें मुख्य अभिनेत्री संचिता बनर्जी थी और संचिता बनर्जी भी आजकल उसी तरह की फिल्में ला रही हैं, पारिवारिक फिल्में। हालांकि ये जो फिल्में हैं इन सारे फिल्मों को सिनेमा घर का स्क्रीन नहीं मिल पा रहा है, बट ये लोग टीवी चैनल के स्क्रीन पे भी अपना जलवा कायम रखने का प्रयास कर रहे हैं और प्रयास इनका सफल भी हो रहा है, क्योंकि इस तरह की जो फिल्में पारिवारिक आ रही हैं इन सब फिल्मों को सिनेमा घरों में तो लग लगाया नहीं जा रहा है और जो आजकल के नए यूथ हैं वो इस तरह की फिल्में देखना भी पसंद नहीं करते हैं और उनको कुछ अभी का जो दुनिया चल रहा है, जो डिजिटलाइज दुनिया हो चुका है, इस तरह की कुछ उनको कंसेप्ट चाहिए। हालांकि कुछ स्टोरी चाहिए, कुछ ऐसा कंसेप्ट चाहिए जो इतिहास में घटा हो और कुछ अलग हो। तो इस तरह का नए यूथ खोज रहे हैं, लेकिन भोजपुरी में इस तरह से तो फिल्में कभी बनी नहीं है। लेकिन हाँ, हर हर गंगे जो एक फ़िल्म है और पवन सिंह की है, 20 अक्टूबर को रिलीज़ की जा रही है सिनेमाघरों में। तो उस फ़िल्म को देख करके ऐसा अनुमान जताया जा रहा है ट्रेलर को देख करके कि हाँ, ये फ़िल्म कुछ अलग है और ये जो है छाप तो ज़रूर छोड़ेगी। ये भोजपुरी में कुछ अपना अलग पहचान बनाएगी और एक भोजपुरी को अलग लेवल देने का प्रयास करेगी। वैसे ही दोस्तों प्रदीप पांडे चिंटू की जैसे हमने आपको बताया, एक दिन की सास टू जो फ़िल्म है, इसमें शायद प्रदीप पांडे चिंटू भी हो सकते हैं, क्योंकि प्रदीप पांडे चिंटू इस तरह की फ़िल्मों के लिए ही जाने जाते हैं। उन्होंने तमाम भोजपुरी में फ़िल्में की हैं जो कि पारिवारिक और लव स्टोरी फ़िल्में हैं। आप देख लीजिए विवाह वन जो फ़िल्म था प्रदीप पांडे चिंटू का, उस फ़िल्म ने भी काफ़ी सुर्खियाँ बटोरी थी। उस फ़िल्म का स्टोरी कुछ अलग था, हालांकि अलग ये था कि जो संचिता बनर्जी की बड़ी बहन होती हैं, जिनसे प्यार प्रदीप पांडे चिंटू को होता है, वो उनकी शादी फिक्स हो गई होती है, लेकिन शादी के दिन ही वो संचिता बनर्जी की बड़ी बहन का आता पता नहीं लगता। ऐसे अफवाहें या फिर बताई जाती हैं कि वो भाग चुकी हैं घर से और उनके जगह पे प्रदीप पांडे चिंटू के जो पिता होते हैं अवधेश मिश्रा, उनकी और संचिता बनर्जी के पिता ये एक दूसरे के दोस्त होते हैं। तो बात को रखने के लिए प्रदीप पांडे चिंटू के पिता जो हैं मान जाते हैं और संचिता बनर्जी से ही प्रदीप पांडे चिंटू की शादी हो जाती है। हालांकि जब वो आती हैं ससुराल तो उनको काफ़ी टॉर्चर सहना पड़ता है, चाहे वो प्रदीप पांडे चिंटू की माँ हो, उनकी बहनें हों, सभी लोग काफ़ी टॉर्चर करते हैं और उनको भला बुरा और गलत सलत कहते हैं। लेकिन प्रदीप पांडे चिंटू भी उसमें शामिल होते हैं, वो भी उनको एक्सेप्ट नहीं करते। लेकिन धीरे धीरे जब संचिता बनर्जी को आ, आ, संचिता बनर्जी उनके काम में भी हाथ बटाने लगती है और उनके वजह से उनका काम निकलने लगता है और देखते ही देखते उनके शरारतीपन को देखकर चिंटू पांडे भी फिसल जाते हैं और एक्सेप्ट कर लेते हैं अंत में। हालांकि काफ़ी कठिनाइयाँ सहनी पड़ती है संचिता बनर्जी को। तो इस तरह के प्रदीप पांडे चिंटू फ़िल्म बहुत पहले से लाते रहे हैं और काफ़ी पारिवारिक फ़िल्में भी उन्होंने करी है। तो इसी उम्मीद से ये बातें जताई जा रही हैं कि प्रदीप पांडे चिंटू जो हैं एक दिन की सास टू में दिख सकते हैं एंड बहुत सारे फ़िल्में उन वो प्रदीप पांडे चिंटू लेकर के भी आ रहे हैं, जिसमें तमाम फ़िल्में ज़ाहिर हैं, जैसे वन मैन आर्मी, जिसमें एक्शन का तो कोई जवाब ही नहीं है, क्योंकि उस फ़िल्म की चर्चाएँ काफ़ी दर्शक के साथ साथ काफ़ी रिव्यूअर जो यूट्यूबर हैं वो भी काफ़ी अच्छे अच्छे बातें बोल रहे हैं वन मैन आर्मी फ़िल्म के लिए, जो कि प्रदीप पांडे चिंटू की फ़िल्म है। और ऐसी बात बताई जा रही है कि भोजपुरी में इस तरह का एक्शन वाली फ़िल्में पहली बार देखने को मिल रही हैं और उसका कंपेयर जो है संघर्ष टू और हर हर गंगे से नहीं बल्कि उससे कई गुना बेहतर बताया जा रहा है। और जो प्रदीप पांडे चिंटू की फ़िल्म वन मैन आर्मी है। तो देखते हैं दोस्तों कहाँ तक ये फ़िल्में सफल हो पाती हैं। बाकी और तमाम जैसे विवाह थ्री फ़िल्म आने वाला है, अग्नि साक्षी आने वाला है, ये सारे फ़िल्में प्रदीप पांडे चिंटू के ही हैं। और भी बहुत सारी फ़िल्में हैं जो एक के बाद एक आएँगी और प्रदीप पांडे चिंटू के अभिनय उसमें दिखेंगे।
दोस्तों, फ़िल्में तो अब अच्छी आने वाली हैं, अच्छी आ रही हैं, सारे कलाकार अच्छे फ़िल्में कर रहे हैं अलग अलग कंसेप्ट पे काम कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, वही बात करें प्रदीप पांडे चिंटू की तो प्रदीप पांडे चिंटू जो हैं, अभी भी लव स्टोरी मैटर में घुसे हुए हैं। उनकी एक भी फ़िल्म ऐसी नहीं है जो कि अलग से रिलेट, हालाँकि उनकी कुछ फ़िल्में हैं, लेकिन उस फ़िल्म में भी एक मेन जो मुद्दा दिया गया है फ़िल्म का कंसेप्ट जो है, वो लव स्टोरी को ही दर्शाता है। तो दोस्तों, इस तरह से फ़िल्में नहीं चल पाएँगी, इस तरह से काम नहीं चलेगा। भोजपुरिया दर्शक प्यार मोहब्बत में उलझे नहीं रहना चाहते। भोजपुरिया दर्शक या फिर कोई भी दर्शक, किसी भी दर्शक के पास उतना टाइम नहीं है कि अपना समय को तीन घंटा ऐसे सिनेमा घर में जा कर के फालतू में दे। पैसे तो बाद में मैटर करते हैं, लेकिन समय पहले मैटर करता है। इसलिए दोस्तों, फ़िल्में भोजपुरी की नहीं चल पा रही हैं। सिर्फ और सिर्फ लव स्टोरी को ही परोसा जा रहा है, जिसके चलते दर्शक जो हैं समझ चुके हैं कि भोजपुरी में कुछ दम तो है नहीं, जिसके चलते कि दर्शक अपना पाँव जमाए रखें सिनेमा घर में, और सिनेमा घर वालों का भी कुछ मुनाफा हो और उस सिनेमा में घर में भोजपुरी फ़िल्मों को लगाए रखे। हालाँकि फरिश्ता जो मूवी थी, फरिश्ता मूवी ने अपना पाँव जमाए रखा। भोजपुरी में एक ऐसी फ़िल्म बनी जो कि हाई बजट दस सालों के भीतर के ये अनुमान से बताया जा रहा था कि दस सालों के भीतर इस तरह की कमाई करने वाली फ़िल्म कोई नहीं थी, जो लगभग तीन सप्ताह तक किसी किसी सिनेमा घरों में लगी रही और कई सिनेमा घरों में आ, कुछ दिन तक ही लगी। लेकिन दर्शक का जो भीड़ है और उमड़ाव है उस फ़िल्म को देखने के लिए, जो कि काफ़ी अच्छा देखा गया। सिनेमा घर में आ, कुछ दरवाजे भी टूटे और ये खुशी कलाकारों के लिए बहुत ज़्यादा होती है, स्पेशली प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, जो भी फ़िल्म मेकर होते हैं, जो भी आर्टिस्ट होते हैं, सभी के लिए एक खुशी का दिन होता है कि दर्शक उनको देखने के लिए, वो भी सिनेमा घर में इतने उतावले हुए जा रहे हैं कि टिकटें नहीं मिल रही हैं। ये खुशी का लहर होता है एक फ़िल्म मेकर के लिए। तो दोस्तों, इस तरह का कई सालों बाद देखा गया फरिश्ता मूवी के लिए, जो कि खेसारी लाल यादव का एक इमोशनल कर देने वाला लुक, जो कि सभी को भाया और ये अलग किरदार था। तो उम्मीद है प्रदीप पांडे चिंटू भी इस तरह के किरदार को निभाएँगे, मतलब कुछ अलग हट के। लव स्टोरी तो एक अपना अलग जगह है, फिल्म को इंटरटेनिंग बनाने के लिए कॉमेडी, एक्शन हर एक चीज़ का होना तय ज़रूरी होता है। लेकिन जो मेन मुद्दा होता है फिल्म का, एक मंजिल होता है फिल्म में, उस मंजिल को लव स्टोरी को ना दिखाकर किसी अलग मुद्दे से दिखाया जाए। जैसे हर हर गंगे पवन सिंह जी का आने वाला है, तो उस फिल्म में गंगा मैया से रिलेटेड दिखाया गया है, यानी कि
गंगा मैया को साफ़ करने के विषय में। तो उस तरह की कुछ अलग अलग कॉन्सेप्ट की फ़िल्में आएँ तो चलेंगी। और प्रदीप पांडे चिंटू भी अपनी पहल ज़रूर छोड़ेंगे और इस तरह की फ़िल्में भी ज़रूर लाएँगे। दोस्तों, हालाँकि विवाह थ्री पारिवारिक फ़िल्म है, वैसे प्रदीप पांडे चिंटू जो पारिवारिक फ़िल्में होती हैं उन पर ज़्यादा फोकस करते हैं और एक्शन फ़िल्में उनकी ज़्यादा आती हैं और मारधाड़ उनके काफ़ी ज़बरदस्त आता है और इस तरह की वो फ़िल्में करना उनको अच्छा लगता है। हालाँकि वो भी चाहते हैं अलग अलग कंसेप्ट पे काम करें और उम्मीद है ये बात को ज़रूर समझेंगे और अच्छी फ़िल्में लाएँगे। दोस्तों, मैं एक और बात आपको बता दूँ।